हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Rv. आज इस वीडियो में मैं आप सभी के लिए लेकर आया हूं दो बहुत ही कमाल के बजट स्मार्टफोन्स वीवो और सैमसंग की तरफ से। सैमसंग ने Galaxy F15 निकाला है दोस्तों अपना, काफी बढ़िया स्मार्टफोन है, तेरह हजार का आपको मिलता है। और तेरह हजार पाँच सौ में दोस्तों वीवो ने T three X launch कर दिया, तो पाँच सौ रुपये महंगा है वीवो। तो इस वीडियो में मैं इन दोनों में कंपैरिजन करके आपको बताऊंगा इन दोनों के अंदर आपको कैसे Features मिलते हैं और आपको आपको जो मतलब सैमसंग का Galaxy F15 लेना चाहिए या फिर जो दोस्तों वीवो का T three X. तो जानने के लिए वीडियो एंड तक जरूर देखिएगा और एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए ताकि नई वीडियोस आप तक पहुंचती रहे। चलिए देखते हैं दोस्तों सैमसंग के साथ आपको तेरह हजार में क्या क्या मिलता है। तो अनबॉक्स करते ही सबसे पहले तो ये मिनी बॉक्स है जिसमें सिम इजेक्टर टूल लगा हुआ है। अंदर की तरफ आपको इसकी एक केबल मिल जाती है, उसको हम अभी देखेंगे। यूजर मैनुअल दिए गए हैं दोस्तों इसके साथ, और जो है कवर नहीं मिलता इसके साथ आपको बॉक्स में, तो वो आपको अलग से खरीदना पड़ेगा। ये type C to type C cable है, दोनों तरफ टाइप सी पोर्ट है इसमें। इसके बाद फोन मिल जाता है, बस कहानी खत्म। यहाँ पे चार्जर नहीं है बॉक्स के अंदर, ना ही कवर है। चलिए देखते हैं पाँच सौ रुपये ज़्यादा खर्च करने पर वीवो के साथ क्या क्या मिलता है। तो फोन के बाद जो आपको कवर भी मिल जाता है, यूज़र मैनुअल दिए गए हैं और एक टाइप सी केबल मिलती है दोस्तों कुछ इस तरीके के लुक में। इसमें दोनों तरफ जो है टाइप सी पोर्ट नहीं है, एक तरफ यूएसबी पोर्ट मिल जाता है, तो चार्जर पुराना वाला भी आपका काम कर जाएगा। लेकिन टेंशन लेने की बात बात नहीं है दोस्तों, इसके साथ आपको बॉक्स में चार्जर भी मिलता है चौवालीस वॉट का। तो ये चीज़ बढ़िया है दोस्तों, चार्जर फास्ट मिलता है 44 वॉट का। और सैमसंग का चार्जर आप अगर अलग से खरीदेंगे तो 25 वॉट का ही आपको मिलेगा, वो भी हज़ार रुपये के आसपास। तो वो साढ़े तेरह हज़ार से मतलब तेरह हज़ार से चौदह हज़ार का पड़ जाएगा और चार्जर इससे फास्ट मतलब ज़्यादा नहीं मिलेगा। लेकिन वीवो के साथ आपको पाँच सौ ज़्यादा खर्च करने पर चार्जर जो है फास्ट मिल जाता है। और जो है दोस्तों बॉक्स के कंटेंट्स इसी के साथ ज़्यादा बढ़िया है Vivo T3x के साथ। चलिए बात करते हैं दोस्तों डिजाइन के बारे में। तो दोस्तों दोनों में ना प्लास्टिक के टाइप का डिजाइन है। सैमसंग Galaxy F15 का कलर भी बहुत बढ़िया है, पर्पल टाइप का कलर आपको मिल जाता है इसके अंदर। दूसरी तरफ वीवो का T three X green colour में आपको काफी बढ़िया मिलता है। तो देखने में तो दोनों ही बहुत ज्यादा शाइनी है, दोनों ही बहुत ही कमाल के मिलते हैं। दोनों के अंदर प्लास्टिक के टाइप का डिजाइन है। वीवो के अंदर आपको मिलता है दोस्तों डिजाइन मैट फिनिश में, तो इस पर स्क्रैचेस वगैरह एकदम नहीं आएंगे। और कैमरे का डिजाइन रिंग टाइप के डिजाइन में दिया गया है। दूसरी तरफ सैमसंग के अंदर आपको जो है तीन कैमरे इस तरीके के डिजाइन में एक के नीचे एक दिया गए हैं और इसके अंदर आपको मिलता है ग्लॉसी फिनिश में डिजाइन, तो इस पर स्क्रैचेस फिंगरप्रिंट्स बहुत ज्यादा जल्दी आ जाते हैं। तो सैमसंग के अंदर आपको जो है कलर बढ़िया तो मिलता है दोस्तों, लुक वाइज काफी बढ़िया है, चमकता भी बहुत बढ़िया है, सभी चीजें बहुत अच्छी है। लेकिन इस पर स्क्रैचेस बहुत जल्दी आते हैं, फिंगरप्रिंट्स वगैरह बहुत जल्दी आ रहे हैं, आप देख सकते हैं। अभी मैंने इसको प्रॉपर ऐसा भी नहीं है कि मतलब इसको यूज किया हो डेली लाइफ के अंदर, मतलब नॉर्मल यूज के अंदर ही दोस्तों मतलब फोन को हाथ में पकड़ने के बाद ही जो है इतने फिंगरप्रिंट्स वगैरह एकदम आ जाते हैं। तो इस चीज़ का आप ख्याल रखिएगा। डिजाइन की क्वालिटी जो है वैसे वो दोनों के अंदर है तो अच्छी, लेकिन वीवो की और भी ज़्यादा बढ़िया है। वीवो के अंदर क्वालिटी अच्छी है और दोस्तों इसके अंदर आपको फिंगरप्रिंट्स वगैरह की प्रॉब्लम, स्क्रैचेस की प्रॉब्लम नहीं मिलेगी। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ यही है। बाकी आपको दोनों में लग कौन सा अच्छा रहा है कमेंट करके आप मुझे जरूर बताइएगा, डिजाइन में आपको कौन सा पसंद आया। चलिए दोनों को ऑन कर लेते हैं, मैं आपको दिखाता हूँ डिस्प्ले की क्वालिटी जो है वो किसके अंदर आपको ज्यादा बढ़िया मिलती है, चलाने में कौन सा फोन ज्यादा बढ़िया लगता है। तो दोस्तों सैमसंग के अंदर आपको दी गई है सुपर एमोलेड डिस्प्ले, वीवो के अंदर आपको मिलती है दोस्तों आईपीएस डिस्प्ले। तो यहाँ पे फर्क है, सैमसंग के अंदर आपको कम रेट में डिस्प्ले की क्वालिटी जो है ज्यादा बढ़िया दी गई है।
यूजर इंटरफेस जो है दोस्तों कुछ इस तरीके से मिलता है, आप इसे ऊपर की तरफ स्वाइप करेंगे आपको सारी एप्लीकेशंस मिल जाती हैं। वैसे यूजर इंटरफेस ज़्यादा बढ़िया सैमसंग Galaxy F15 का है दोस्तों, चलाने में ये अंदर से और ज़्यादा बढ़िया लगता है, इसका यूआई ज़्यादा अच्छा है। इसके अंदर आपको सैमसंग का वन यूआई दिया गया है। हालांकि सैमसंग के डिस्प्ले के अंदर आपको रिफ्रेश रेट ज़्यादा नहीं मिलता, नॉर्मल जो है दोस्तों 60 हर्ट्स आता है, लेकिन इसमें आपको 90 हर्ट्स मिल जाता है। लेकिन दोस्तों दूसरी तरफ वीवो के T3x के अंदर आपको डिस्प्ले में 120 हर्ट्स का रिफ्रेश रेट दिया गया है। तो जो स्मूथनेस है गेमिंग के अंदर वो चीज़ जो आपको ज़्यादा बेटर फील होती है दोस्तों वीवो के अंदर, इसके अंदर आपको एक्सपीरियंस और ज़्यादा जो है दोस्तों स्मूथ मिल जाएगा। यूजर इंटरफेस को लेकर सैमसंग बढ़िया है, लेकिन दोस्तों जो स्मूथनेस है फोन को यूज़ करने का जो एक्सपीरियंस है ज़्यादा स्मूथ वो आपको वीवो में ही मिलता है। इसके अंदर आपको स्मूथनेस डिस्प्ले की जो है ज़्यादा बेटर दी गई है। इसके अलावा दोस्तों इन दोनों फोन्स के डिस्प्ले की क्वालिटी मैं आपको करीब से दिखाता हूँ। तो इन दोनों फोन्स के अंदर आपको जो है दोस्तों डिजाइन जो मिलता है सैमसंग के अंदर तो काफी पुराना वही नॉच वाला डिजाइन मिल जाता है, पता नहीं सैमसंग के अंदर कब आएगा पंच होल कैमरा वाला डिजाइन। और जो दोस्तों Vivo T3x के अंदर आपको जो है ये पंच होल कैमरा वाला डिजाइन मिलता है, डिस्प्ले का साइज भी ज़्यादा बड़ा है, साढ़े छः इंच से ज़्यादा बड़ी डिस्प्ले मिल जाती है, एजिस बेजल्स भी ज़्यादा कम है और ब्राइटनेस इसके डिस्प्ले की भी बढ़िया है। तो सैमसंग की डिस्प्ले डिस्प्ले के कलर्स में बढ़िया है, सुपर एमोलेड डिस्प्ले दी गई है तो क्वालिटी में डिस्प्ले इसकी अच्छी है, लेकिन जो Features हैं, साइज है, डिजाइन है, रिफ्रेश रेट है, ये सारी चीज़ें वीवो में ज़्यादा बढ़िया मिलती हैं। और ऐसे नहीं कि वीवो की डिस्प्ले की क्वालिटी डाउन हो, उसमें कोई दिक्कत हो, तो दिक्कत इसके अंदर भी नहीं है, कलर्स इसके भी अच्छे हैं। हाँ, लेकिन अगर एक ही देखना हो कि डिस्प्ले की क्वालिटी में कौन सा अच्छा है तो सैमसंग F15 है दोस्तों। बाकी बाकी चीज़ों को लेकर जैसे refresh rate, design, size, quality, मतलब जो है स्मूथनेस वगैरह, रिफ्रेश रेट, वो सब चीज़ें जो है दोस्तों वीवो के T3x के अंदर ज़्यादा बढ़िया मिलती है। पंच होल कैमरे वाला डिजाइन भी है इसके अंदर। तो सैमसंग सारी चीज़ों में जो दोस्तों Galaxy F15 पीछे है, सिर्फ क्वालिटी में आगे है। बाकी वीवो जो है दोस्तों क्वालिटी के साथ बाकी चीज़ों में भी बढ़िया मिल जाता है, लेकिन क्वालिटी थोड़ी सी डाउन है इसकी सैमसंग के कंपेरिजन में। लेफ्ट साइड से आप देखेंगे दोनों में सिम की ट्रे दी गई है, दोनों फोन फाइव जी है, दो सिम कार्ड फाइव जी के लगा सकते हैं। नीचे की तरफ से आप देखेंगे तो charging port, speaker, mic, headphone jack मिल जाता है दोनों के अंदर, तो ये चीज़ जो है दोनों के अंदर आपको सेम मिल जाती है। साइड में आपको वॉल्यूम के बटन्स और पावर के बटन्स दिए गए हैं। फिंगरप्रिंट स्कैनर दोस्तों दोनों में साइड में मिलता है पावर के बटन के अंदर। ऊपर से देखेंगे तो यहाँ पे आपको जो है दोस्तों सैमसंग के Galaxy F15 के अंदर नॉइस कैंसिलेशन माइक भी दिया गया है, तो ये चीज़ यहाँ पे आपको ज़्यादा बेटर मिल जाती है वीवो के कंपेरिजन में। बाकी दोस्तों दोनों फोन्स के अंदर आपको चार जी बी रैम, एक सौ अट्ठाईस जी बी स्टोरेज मिलती है, तो ये चीज़ आपको दोनों में सेम मिलती है। चार एक सौ अट्ठाईस दोनों फोन्स आपको मिल जाते हैं, four G B RAM, one twenty eight G B storage के साथ, तो ये चीज़ आपको दोनों में सेम मिलती है। बाकी सैमसंग थोड़ा सा ज़्यादा बढ़िया है, इस वजह से इसका प्राइस जो है दोस्तों वो आपको पाँच सौ रुपये कम मिलता है और इसके अंदर आपको रैम और स्टोरेज वीवो से जो है बराबर ही मिल जाती है, तो ये चीज़ दोनों में अच्छी है। इसके लिए दोस्तों दोनों के अंदर आपको एंड्रॉइड का जो है लेटेस्ट वर्जन दिया गया है एंड्रॉइड 14, तो ये चीज़ भी आपको दोनों के अंदर जो है काफ़ी बढ़िया मिल जाती है, लेटेस्ट वर्जन आपको मिल जाता है दोनों के अंदर। तो आपको जो है दोस्तों मतलब लेट नहीं अपडेट आएगा तो आपको मतलब वेट करने की कोई ज़रूरत नहीं है। लेकिन सैमसंग के अंदर आपको अपकमिंग अपडेट्स चार साल के जो है और भी इसके अंदर आपको मेजर अपग्रेड्स मिल जाएंगे। तो ये चीज़ जो है सैमसंग के अंदर आपको सॉफ्टवेयर रिलेटेड मतलब जो है अपडेशन से रिलेटेड ज़्यादा बेटर मिलती है, इसके अंदर आपको जो है ज़्यादा बेटर अपडेशन देखने को मिलेगी। इसके अलावा दोस्तों इन दोनों फोन्स को मैंने एक साथ रीस्टार्ट कर दिया, देखते हैं परफॉर्मेंस में कौन सा बढ़िया है। बाकी बात करें दोस्तों प्रोसेसर को लेकर तो सैमसंग के अंदर आपको दिया गया है Galaxy F15 के अंदर मीडियाटेक का डायमेंसिटी सिक्सटी वन प्लस प्रोसेसर और जो है Vivo T3x के अंदर आपको मिलता है स्नैपड्रैगन सिक्स जेन वन। तो प्रोसेसर वैसे सैमसंग में भी बढ़िया है, लेकिन ज़्यादा बेटर जो आपको मिलता है वीवो के टी थ्री एक्स में मिलता है। परफॉर्मेंस को लेकर वीवो का टी थ्री एक्स जो है ना दोस्तों वो काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है सैमसंग से। प्रोसेसर आपको इसमें ज़्यादा बेटर मिल जाता है, तो अगर आपको गेम वगैरह ज़्यादा खेलना है, मल्टीटास्किंग करनी है, काम वगैरह करना है, तो ज़्यादा बेटर दोस्तों वीवो का टी थ्री एक्स रहेगा। आप देख सकते हैं दोनों फोन्स के अंदर आपको जो है कंपेरिजन में स्पीड जो मिल रही है वीवो के अंदर ही ज़्यादा बढ़िया मिल रही है। बाकी दोस्तों इन दोनों फोन्स के अंदर आपको जो बैटरी मिलती है छः हज़ार एम एच की मिल जाती है, तो एक दिन का नॉर्मल बैटरी बैकअप दोनों के अंदर आपको आराम से मिल जाएगा। ये चीज़ दोनों के अंदर आपको काफ़ी बढ़िया मिलती है। बस जो है वीवो के साथ चार्जर फास्ट है बॉक्स के अंदर ही, तो आपको अलग से खरीदने की टेंशन नहीं है। तो दोस्तों ये जो है कुछ इस तरीके से आपको स्पीड देखने को मिलती है। स्पीड को लेकर दोस्तों दोनों बढ़िया है, लेकिन वीवो ज़्यादा कमाल का है। बाकी दोनों के अंदर आपको बैक साइड पर मेन कैमरा फिफ्टी एमपी का मिलता है, लेकिन जो परफॉर्मेंस है वीवो की भी बढ़िया, सैमसंग की भी अच्छी है। वीवो के अंदर डिटेल्स बढ़िया मिलती हैं, सैमसंग के अंदर कलर ज़्यादा बढ़िया मिल जाते हैं। तो दोनों ही फोन्स मुझे कैमरे को लेकर काफ़ी सही लगे, आपको दिक्कत नहीं होगी। सैमसंग की डिस्प्ले के अंदर जो क्वालिटी मिलती है कलर्स वगैरह की, वो थोड़ी और ज़्यादा बेटर मिल जाती है। तो दोस्तों एक्सपीरियंस जो है थोड़ा सा और ज़्यादा बेटर हो जाता है। बाकी कैमरे को लेकर जो है आपको दोनों ही स्मार्टफोन्स काफ़ी बढ़िया मिलते हैं। तो ये सारी खूबियाँ कमियाँ दोनों के अंदर। चलिए बात कर लेते हैं सबसे मेन चीज़, आपको दोनों में से खरीदना कौन सा चाहिए। देखिए दोस्तों इन दोनों फोन्स के कंपैरिजन में मैं आपसे यही कहूँगा, इन दोनों फोन्स के अंदर आपको जो दोस्तों Features मिलते हैं ना सिमिलर टाइप के मिल जाते हैं। जैसे दोनों के अंदर आपको छह हज़ार एम एच की बैटरी दी गई है, इसी के साथ डिज़ाइन को लेकर दोनों काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है, कैमरा दोनों का अच्छा है और जो है दोस्तों दोनों के अंदर रैम और स्टोरेज सही मिल जाती है। बाकी दोस्तों सैमसंग आपके लिए बढ़िया रहेगा, अगर आपको सैमसंग का फ़ोन जो है चलाने में ज़्यादा अच्छा लगता है अंदर से तो आप सैमसंग ले सकते हैं। आपको सैमसंग पे ज़्यादा भरोसा है तो Galaxy F15 आपके लिए बढ़िया रहेगा, आप इसको खरीद सकते हैं। और जो है दोस्तों इसके अंदर आपको जो है डिस्प्ले की क्वालिटी बढ़िया मिलती है। तो अगर आपको डिस्प्ले के कलर्स ही बढ़िया चाहिए और सैमसंग ब्रांड, मतलब जैसा कई बार होता है ना ब्रांड वैल्यू का ट्रस्ट होता है कि हाँ भाई इस ब्रांड पे हमें ज़्यादा भरोसा है, तो आप Galaxy F15 खरीद सकते हैं दोस्तों ज़्यादा बढ़िया ब्रांड वैल्यू के लिए। और जो है दोस्तों इसी के साथ जो है दोस्तों ज़्यादा बढ़िया यूजर इंटरफेस और जो है डिस्प्ले की क्वालिटी के लिए। बाकी अगर आपको फ़ोन में परफॉर्मेंस ज़्यादा बढ़िया चाहिए, डिस्प्ले के Features ज़्यादा बढ़िया चाहिए, तो आप वीवो खरीदिएगा। इसके साथ आपको चार्जर भी मिल जाता है, प्रोसेसर भी ज़्यादा बेटर है और दोस्तों इसके अंदर आपको डिस्प्ले का साइज, डिज़ाइन, ये सब चीज़ें ज़्यादा बेटर मिलती हैं। अब आप बताइएगा कमेंट करके आपकी ज़रूरत के हिसाब से आपको कौन सा फ़ोन ज़्यादा पसंद आया, Galaxy F15 या फिर Vivo T3x। Comment करके आप मुझे नीचे जरूर बताइएगा। वीडियो दोस्तों अगर आपको अच्छी लगी तो उसको एक लाइक करके जरूर जाइएगा। चैनल पर आप नए हैं सब्सक्राइब नहीं कर रखा तो सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि नए वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। हेल्पफुल लगी वीडियो तो अपने दोस्तों के साथ इसको शेयर कर दीजिए Whatsapp पर, फेसबुक पर। चलिए मिलते हैं दोस्तों अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।